वेल्कम टू माय यूट्यूब चैनल लर्णिंग हूं यह मेरा पार्ट टू वीडियो है फॉनिक्स को लेकर आज में वोक्षिट शेयर करने चाहरी हूं आपके साथ ठीक है मैंने पार्ट वान में से वीडियो के काफी सारे इंपॉर्टेंट ट्रिक्स बताय थे कैसे आपको बच्चों को से वीडियो को नहीं देखा है तो प्लिस चेक टैट वीडियो जो मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया है लिंक यह मेरा पार्ट टू वीडियो है ठीक है और आप वीडियो को देखने के बाद यह वोक्षिट को आसानी से करा सकते हैं आज का मेरा यह फॉनिक वीडियो वोक्षिट से रिलेटेड मैंने ऐसे दस इंपॉर्टन टाइप्स बताए हैं बताने वाली हो इस वीडियो में जिससे आप असानी से अपने बच्छों को प्राटिस ले सकती हैं से वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टाइप वान में आप बच्छों को बीगनिंग साउंड जो है अडेंटिफाई करने के लिए दीजे क्योंकि वह शॉर्ड ववल साउंड से अच्छी तरह से वह समझ जाएगा और अब्जेक्ट का नाम से ही वह जाएगा कि इसके विग्णिंग साउंड क्या है जैसे बलून से असका वीगनिंग साउंड क्या है वह लिखेगा proud Drum, Drum का Beginning Sound D होता है, तो ये बच्चा D लिखेगा. उसी तरह से, Jug का Beginning Sound J है, J है, तो J लिखेगा. उसी तरह से, Lamp, Lamp का Beginning Sound L है, तो बच्चा L लिखेगा. इसी तरह से, आप Beginning Sound सबसे पहले दिजिए उसे. देखे, Type No.2, Type No.2 में आप बच्चों को Ending Sound को Identify करने के लिए देंगे. आप देखे, जैसे, ये Object का नाम Pot है, Pot, तो Pot के लिए तीन साउंड की जरुवत है, Already, P, O, लगा हुआ है, तो क्या साउंड में सिंग है, T, P, O, T, Pot, तो ये T sound जो है, ये T लगाना है, ठीक है? तो बच्चा यहाँ T लगाएगा, उसी तरह से, Sun, Sun के लिए तीन साउंड की जरुवत है, S, A, N, Sun, S, A, N, N होता है, तो यहाँ N लगाएगा, इसी तरह से, Pan, P, A, N, Pan, P, A, N, Pan, उसी तरह से, Bag, Bag के लिए, B, A, G, Bag, तो B, A, G already है, G missing है, तो यहाँ बच्चा कर लिखेगा, इसी तरह से आप पार्ट टू जो है, टाइप टू जो है, इस तरह से वोक्षिट दे सकते हैं, अब टाइप थ्री में आप बच्चों को आइटिफाई करने के लिए दीजे एक और एक कॉंसोनेंट, जैसे अब बिगनिंग के साउंड जो है, दे देंगे, और बाकी के जो वबल और कॉंसोनेंट साउंड है, बच्चा, वो missing sound को आइटिफाई करेगा, object को देखकर, जैसे fan, fan, fan का, जो word का जो spelling होगा, वो कैसे होगा, फ, आ, न, fan, तो यहाँ फ, अल्र प्लिप के लिए भी ल, ल है, तो और कॉंसे दो साउंड है, लिप, ल, ई, प, लिप, ल, ई, प, लिप, उसी तरह से हट, हट का हाँ समौ अध्या वडू है, अ उंट एमिसेंग है, और पिट, हट, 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 उसी तरह से यह बिभ है, तो bib का beginning sound ब अल्रड़ी दिया है ब बिब ब इब तो ब इब तो ब इब ब इब उसे तरह से 10 10 का ट साउंड जो है अल्रड़ी है तो क्या मिसिंग है अ न ट अ न इस तरह से आप type 3 में बच्चों को इस तरह की वोक्षिट अब दे सकते हैं अब बच्चे को टाइप 4 में राइमिंग वर्ड्स माच करने के लिए आप दे सकते हैं ठीक है तो यह बहुत इंट्रेस्टिंग है बच्चा जतना वर्ड्स पढ़ता है उतना जादा उसे जो है राइमिंग वर्ड्स की नॉलेज हो जाती लएग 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 से और कौन सा राइमिंग वर्ड्स यहां मिल सकता है तो वो बच्चा ढूंडेगा तो यहां क्या है एग तो दुसरा है बेग लेग बेग तो यहां पर भी इजी है और यहां भी इजी है एग एग है यहां भी एग एग है तो बच्चा इसे माच करेगा ऊससी तरह से एड़ा ठाइड रार रड़ तो रर्ड के लिए यहां पर क्या है यहां भी अएड़ है यहां भी अद्यजिक बस इहां लाँ लग गया है तो यह भी इसका रैमिंग जोड है उसी तरह से आप नेक्स दीजे आप आप माप मॉप मॉप से रिलेटेड यहां क्या है मॉप से रिलेटेड यहां यह है आप आप तो तो बच्चा इसे मैच करेगा इबवरएप रिब रिब से क्या मैचिंग है यह बवन मैचिंग निप रिब निप ऐन पवन पवन पिन से रिलेटेड क्या है यहां भी है एन न अं बवन बिन उसी तरह से आप आप कर आप क्या तो आप नेक्स यहां देखें आप आप टाप ताप तेखें माच है अन अन बन तो बन से रिलेटेड क्या है अन अन रो अन रो तो बन को आप जो है रन के साथ मैच करने के लिए इस तरह से आप राइमिंग वर्ड मैच कराईए उससे प्राटिस में लेजे टाइप फाइब में देखें आप बच्चों को जो है कुछ वर्ड्स दे दीजे राइमिंग वर्ड्स और अब्जक्ट दे दीजे तो यह अब्जेट को आफ यह पड़िगा पहले पहले नौ ठढाग जाअनो उल्स तरह से फिर तैह सकते हैं यह तन मेच आप बाग बाग है येस तो यहां टिक करेगा उसे तरह से इब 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 फॉग है? नो, डॉग डॉग, डॉग है? नो, उसे तरह से लॉग, लॉग है? यस, तो बच्चा यहाँ टेक करेगा, इस तरह से आप टाइप फाइब में दे सकते हैं, अब आता है कि बच्चे को खुद से वर्ड्स लिखने हैं, आपज़िट को देखकर, साउंड के हेड्स और यहाँ यह होत् जोग है, अब जया है के तो चैक को ड्ले साउंड से मिलाएगा कैसम मिलाएगा, का क क यह द एक्वत त आ, यह क्या है, तोप, अलिए टरॉट disciple की साहं ऩोड्रिय तो और प टॉट उआ, दो पॉ बच्चा तोब के साउ만 सा हर अरग होगे, हरिक्च इस तरह से यह क्या है बग बग और बग उसी तरह से यह क्या है पॉट प और इस तरह से मच्चा sound के हल से जो है object को देखकर ही words के नेम जो है लिख सकता है ठीक है object के नेम लिखना आसान हो जाता है अब type 7 में आपको क्या करना है यहां कुछ images बनाने है और साथ में आपको ऐसे words लिखने हैं कि जो vowel है वो अलग हो बाकी सब सेम हो मतलब यहां दोनों consonant और यहां के भी दोनों consonant same है बस vowel sound जो है अलग अलग हो इससे क्या होगा बच्चों को vowel sound पर पकड़ अच्छी होगी उसे समझ में आएगा कि किस तरह से दो same consonant के साथ अगर vowel sound change हो जाए तो words ही पूरा change हो जाता है जैसे यहां पर क आट तो यहां क और ट के बीच a sound है तो यह cat हो गया उसी तरह से क और ट के बीच a sound है तो cut हो गया तो यहां एक vowel sound कितना माहिने रखता है और कितना importance है यह बच्चा अच्छे से समझ भाएगा इसके लिए आप इस तरह की activity बच्चों को दीजिए ठीक है तो इस तरह से वह sounding के हैं से बच्चा जो है देखेगा कि यह तो सेम सेम लग रहा है बट इसका sounding जो है अलग है यहां क्या है cat cat है तो यह cat होगा तो right word क्या है यह है म अप मॉप म आप माप तो यह क्या है मॉप है यह माप है मॉप है तो मॉप को टिक करेगा बच्चा ठीक है उसी तरह से ट आन टान ट ए न टेन तो टान होगा यह टेन होगा तेन होगा तो यह sound है जग होगा जाग नहीं होगा उसी तरह से यहां देखे प अ न पान प ए न पैन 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 पान पैन क्हूण सहे पैन है A sound से, A नहीं, उसी तरह से, र, आ, र, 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 कौंसा है, कौन सा है, र, र, कर ब, कब, क यह, कब है कब है, तो इस तरह से क्या होगा, सेम जो है वावल साउंड है बट वावल साउंड है बट वावल साउंड यहां चेंज करके दिया जाता है तो इस तरह से आप बच्चों को ले सकते हैं बहुत ही अच्छा प्राटिस होगा बच्चा अच्छा से वावल साउंड की पकड जो है सीख पाएगा अब आता है टाइ प्चिन दीजिए बच्चे को A, E, I, O, U, राइट अब बच्चा क्या करेगा साउंड को वावल साउंड को माच करने की कोशिस करेगा जैसे न और ब दो साउंड दी हुई है यहां कुछ वावल वावल मिसिंग है तो न आ ब नाब क्या नाब है नहीं न ए ब नेब है नहीं न M, E, B, Nib है? यहिस नीब बच्चे ने पड़ा है इसलिए बच्चा बलेगा yes, E sound इस तरह से आप बच्चों की प्राट्टिस ले सकते हैं उससे तरह से बच्चा देखे मा और नउ है तो म, अ, न, मान, मान पड़ा होगा बच्चा तो बलेगा yes, मान होता है M, E, N, Main, Main भी ह म, इ, न, म, न, म, न, म, न, म, न, म, न, म, य, म, अ, न, म, न, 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 है चॉइस दे सकते हैं या तो ए दे सकते हैं इसे बच्चा थोड़ा आसानी से पहले स्टार्टिंग फेज में आप पहले दो ही दिजिये या तीन option दिजिये या तो आप पूरे पांच option भी दे सकते हैं बच्चे के convenient के इस तरा से आप च्छेकर कर सकते हैं तो दो या तो तीन या तो चार जैसा बच्चा कर सके तो बाकी के साउंडिंग भी आप ऐसे ही आप करवाएंगे अब टाइप 9 में क्या है कि आपको राइमिंग वर्ट्ष बच्चों को लिखवाना है तो जैसे और अग बग तो बक सरे लेटर और क्या राइमिंग वर्ड हो सकता है रग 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 ठीक है उसी तर इस तरह से बच्चों को राइमिंग वर्ड भी लिखने के लिए इंकरिज कर सकते हैं सीविसी वर्ड के हेल्थ से ठीक है जो आम जाम तो क्या ओर हो सकता है रग राम राम राइट यह आम याम या ड़ आम डाम भी हो सकता है बाउन बाउन रण रण सअन सअन अप अप ट ओ आप या तो काप कॉप इस तरह से भी दे सकते हैं लईिड लीड राइट हईड हेड इस तरह से आप डे सकता है कॉप इलिघ क्पिड इस तरह से जो है बच्च्छ राम रिम वर्ड ड़ोड कमप्लीट कर सकता है इं टाइप नाइं उस आप देख न going अं यह मेरा आकरी types का worksheet है इसमें आप क्या कर सकते हैं बच्चों को consonant sound को जो है identify करने के लिए देश सकते हैं या हो सकता है कि वो ending consonant sound हो या तो वो beginning consonant sound हो जैसे देखे फ, ए, फे, फे के साथ और कौन सा sound लगाएंगे तो क्या word बन सकता है तो बच्चा जो है ड लिख सकता है उसी तरह से ल, आ, ला के साथ क्या sound लगाएंगे तो क्या बन सकता है ल, प, ल, ल, ग, ल, तो बच्चा प भी लख सकता है और ग भी लिख सकता है उसी तरह से beginning sound missing है यहां और ending दिया हुआ है ए, न, एन, तो एन के साथ क्या लगाएंगे तो क्या word बन सकता है ह, ए ए एन, है, प, एएन, तो हर लगासकता है जतना बच्चा वर्ड जानता है वह उस वर्ड का यूज कर सकता है वह sound का use करके वह वड को complete कर सकता है ऐसे तरह से इप इप तो लबढ़न इप लिप हो इप हिप इस तरह से भी वो कर सकता है वो बच्चे की साउनक लें कितना वर्द्स जानता है और कितने साउन्स के उसकी पकड़ है इसके उपर डिपेंड करता है ठीक है ब, आ, ब, ब, बा के साथ क्या लगा सकते हैं ब, ग, ब, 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 एंड पन बैंड को लगा कि वर्टस इस तरह से पहले हैं सांचिंग एंड संच लगा कि कर सकता है। उसी पीके साथ क्या लगांगे शागशा है कुछ रइ विसकेuses को बहुत तर्थर निदे हैं क्या भोत सारे बीक निदे हैं साउंड शाउक राका पंसके स्चितिन हैं टीर तो यहाँ कौन से sound लगा सकते हैं ना sound लगा सकता है इसे तरह से burn हो सकता है यहाँ लगा दिया तो burn हो गया तो इस तरह से जो है आप practice ले सकती है अपने बच्चों की ACVC words सीखाने के बाद अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लिस लाइक शेयर करना शरूर करिएगा और मेरी चानल को सब्सक्राइब करना नहीं बुलेगा क्योंकि मैं ऐसे ही नहीं नहीं चीज़े ट्रिक्स फॉनिक्स रिलेटेड आपको शेयर करती रहोंगे थैंक्यू सो मच